हेलो एंड वेलकम आप देख रहे हैं बॉलिवुड बफ और मैं हूँ आपे साथ नील मनी अक्सर खबरों में मनी रहने वाली विग बॉस ओटिटी की एक्स कंटेस्टेंस उर्फी जावेद अपने फैसन सेंस की वज़े से सुर्ख्यों में रहती हैं उर्फी अक्सर कुछ ऐसे आउट्फिट पहने हुए नजर आती हैं जिसे देख कर लोग हैरान रह जाते हैं उर्फी जावेद की तस्वीरे और वीडियोज शोशल मीडिया पर जम कर वाइरल होते हैं जिस वज़े से उर्फी को कई बार अपने कपड़ों को लेकर लोगों की तीखी परतिक्रियाओं का सामना भी करना पड़ा है एक्ट्रेस को कई बार अपने कपड़ों की वज़े से ट्रोल भी होना पड़ा है लेकिन आज हम बात कर रहे हैं उर्फी जावेद की परिसनल लाइफ की काफी कम लोग जानते हैं कि उर्फी सीरियल अनुपमा फेम एक्टर पारस कल नावत को डेट कर चुकी है पारस और उर्फी की ये मुलाकात साल 2017 में सीरियल मेरी दुर्गा के सैट पर हुई थी जिसके बाद दोनों की दोस्ती हुई और कुछ ही समय में उर्फी और पारस ने एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया था शुरुवाती दिनों में दोनों ने अपने रिष्टे को सीक्रेट बनाय रखा था लेकिन बाद में दोनों ने इसे पबलिक कर दिया था माना जाता है कि पारस अपने रिष्टे को आगे लेकर चाना चाते थे लेकिन ऐसा हुआ नहीं उर्फी जावेद और पारस का लनावत का रिष्टा ज्यादा लंबा नहीं चल पाया दोनों को रिष्टा महज 9 महीं तूट गया था उर्फी जावेद ने पारस से अचानक ब्रेक अप कर दिया था जिसके बाद पारस उर्फी के इस फैसले से हैरान रह गए थे उर्फी जावेद ने ब्रेक अप की वज़े बताते हुए मीडिया संग बातचीत में कहा था कि वह और पारस एक दूजरे से बिलकुल अलग है पारस को लोगों से मिलना बिलकुल पसंद रही है और उर्फी पार्टी लवर है जहां पारस नोनवेज नहीं खाते हैं और उर्फी को नोनवेज काफी पसंद है इन सब बातों के चलते उर्फी जावेद ने अपनी और पारस की जोड़ी को अपोजिट पेर बताय था और कहा था कि ऐसी सिचुएशन में ब्रेक अप करना ही सही था फिलाल के लिए बॉलिवुड बफ में सिर्फ इतना ही बॉलिवुड की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए बॉलिवुड बफ